अभी एक्जाम टाइम चल रहा है सब स्कूलों उसमें एक्जाम चुरू हो गई है कॉम्पेटेव एक्जाम का भी टाइम आ चुप है तो जो बच्चे अपनी एक्जाम के लिए प्रिपेर कर रहे हैं उनकी सबसे बड़ी प्रॉबलम होती है कि सहरे हमारे पास दो या तीन द कुछ पार्ट पहले से करा हुआ है और कौन-कौन सा पार्ट जो आपने अभी तक टुटली एक्न और करेंगे कुईकि एक्जाम के फिर्स्ट टिप फॉर में इस प्राइटाइज पॉर यूएस प्राइटाइज यूर्ट को सकता है बहुत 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 चोटा था चप्टर एक दो कुशन आते हैं लेकिन चार-पाश मांग के आते हैं तो वो चप्टर होता भी जल्दी है और उसके मांग्स भी इसलिए इस उसको बोलते हैं स्मार्ट चड़ी कभी कभी क्या होता है कोई चप्टर आपको पसंद होता है कोई चप्टर बहुत लेंदी होता है बट उसमें से नंबर ऑफ क्वेशन कम आते हैं आप बहुत बार उस लेंदी चप्टर में अपना बहुत सारा टाइम कर देते हैं लेकिन उसका exam के result पे effect inversely होता है तो please आप सबसे पहले weightage check करें कि chapter का weightage क्या है अगर chapter का weightage ज्यादा है तो उसको प्ताहले करें the third important point never ever involved in group study at least in the time of exam अगर आप exam time में खुद की self study नहीं कर पा रहे हैं अगर आप group में बैठे हैं तो हो सकता है और indirectly आपको उस समय तो easy going लगेगी study बट आप जब end to end अपने घर पे आते हैं तो आपको मालूम पड़ता है कि आपने खुद की कुछ की study नहीं कर गी या तो आप दूसरों को पढ़ा के आगए या आप दूसरों के साथ मस्ती करके आगए ठीक है दा fourth point is always make a study plan अगर आपको एक दिन या दो दिन या तीन दिन की चुट्टी मिली है तो उसमें आप जैसे paper देखे आते हैं उस paper देने आने बाद शाम को जब भी आप free होते हैं fresh mind होता है ता आप एक study plan बना है कि आप first day पर क्या करेंगे हम तीन से चार mock papers solve करें जब आप papers solve करते हैं तो सबसे पहले तो आपको time management आता है the second thing is जब हम individual chapter wise पढ़ते हैं तो हमको हर चीज़ी easy लगती है बट जब हम papers solve करते हैं तो हर chapter की questions mix होके आते हैं तो जो mix question आते हैं तो बहुत बार हम किती chapter का formula भूल चुके होते हैं बहुत बार हम चीज़ों को reconnect नहीं कर पाते हैं तो exam में ऐसा हो इससे पहले उसकी एक दिन पहले कम से कम आपके चार से पांच mock papers, previous year papers, दूसरे schools की papers solve हो जाने चाहिए ताकि आपको खुद की ability, खुद का study plan और खुद का exam plan समझ में हैं कि आपको कौन-कौन से point पर weakness हो रही हैं बहुत सारी anxiety, बहुत सारी anxiety जो directly आपकी exam time पर आती है, मतलब अचानक मुझे कुछ याद नहीं आ रहा, मैं formula भूल गया, या मैं को question का answer नहीं आ रहे, calculation problem आ रही है, अकर आपको एक दिन पहले वो paper solve कर लेते हैं, तो exam time की anxiety कम हो जाती है, क्योंकि आपको already पता है कि question number 2 ऐसा तक कि आप exam time की anxiety से बचे, paper छूटने से बचे, प्योंकि आप जब paper solve करते हैं, तो आपका time management, आपका mind management, आपका fatigue study, सब test होती है, so thank you so much, wish you all the very best.